हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सर दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे आए हैं, सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल भी सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री स्टॉक मार्केट क्लासेस इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट कर लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड बहुत सारी बड़ी बड़ी खबरें हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो एक ही वीडियो में हम लोग सारी चीज़ों को कवर करने यहाँ पे जा रहे हैं। सो चलिए सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे यहाँ पे हीरो मोटो कॉर्प से रिलेटेड। हीरो टू व्हीलर की अगर हम लोग बात करें, दो पहियों वाली गाड़ी की अगर हम लोग बात करें, बहुत ही पॉपुलर कंपनी आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड फिलहाल इलेक्ट्रिक व्हीकल का ही फीवर हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो इसके चलते आप चेक कर सकते हो यहाँ पे new Hero electric scooter ED launch price of ₹22,000। So हम लोग कह सकते हैं एक गाड़ी उन्होंने यहाँ पे लॉन्च कर दी है, जो कि बाजार में हम लोग को इलेक्ट्रिक से रिलेटेड, मतलब बताने का मकसद क्या है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल दोस्तों यहाँ पे सारी चीज़ें अभी हम लोग को हर कंपनी इस पे अभी आते हुए देखने को मिल रही है। मारुति जैसी कंपनी भी एक टाइम पे बोल रही थी इलेक्ट्रिक व्हीकल फेल होगा, अभी फाइनली इतना लेट अभी उन्होंने प्लान किया है कि हम लोग भी अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल में आ रहे हैं करके, तब तक तो गाड़ी निकल चुकी है। आप लोगों ने देखा कि टाटा मोटर जैसी कंपनी 4-4 गुना भी हो चुकी है। सो ये चीज़ें हम लोगों को समझ में आनी चाहिए। जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी यहाँ पे स्टार्ट होती है, राइट, उसका विरोध ही होता है क्योंकि वो प्रैक्टिकली हजम नहीं होता है, राइट। ऐसी बात नहीं कि हर वक्त सक्सेस ही मिलेगा, बट हम लोग कह सकते हैं कि अगर सरकार और दुनिया में भी अगर वो चीज़ें चल रही है तो वो 110% चलेगी। हाँ, उसका स्पीड स्लो हो सकता है, राइट। तो ये चीज़ें हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं। नेक्स्ट सो दोस्तों, अभी हम लोग आ जाते हैं सेकंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले अदानी ग्रुप के बारे में। यस, सो आप देख सकते हैं India's Adani group is taking a minority stake in a local digital business news platform. So हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे मतलब इस प्लेटफॉर्म पे भी अभी अदानी की एंट्री होती है। मीडिया सेक्टर की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे उनके हम लोग को न्यू इंडस्ट्री में एंट्री होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो जस्ट अभी अभी की न्यूज़ हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो चलिए यहाँ पे मतलब और कंपटीशन अभी हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे रिलायंस की ओर से हम लोग को, रिलायंस रिटेल की ओर से यहाँ पे हम लोग को एक न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है। आप यहाँ पे चाहो तो चेकआउट भी कर सकते हो। जस्ट 3 ही घंटा यहाँ पे हो चुका है जो हम लोग को ये पॉपुलर ब्रांड यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा था, राइट। तो इसमें रिलायंस रिटेल ने यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर हम लोग बात करें तो ये जॉइंट वेंचर फिलहाल तो देखने को मिल रहा है एंड 60:40 का रेशियो हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो रिलायंस का अगर देखा गया तो रिलायंस इंडस्ट्री केवल एक ही स्टॉक है, तो रिलायंस रिटेल की न्यूज़ हो, जियो की न्यूज़ हो, O2C business की न्यूज़ हो, तो अल्टीमेटली सिर्फ रिलायंस को ही इसका फ़ायदा यहाँ पे फिलहाल तो मिल रहा है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं जितना ये एक्सपांशन की, एक्विजिशन की बात यहाँ पे चलती रहती है, जॉइंट वेंचर की बात चलती रहती है, so as a investment purpose ये एक पॉजिटिव न्यूज़ ज़रूर देखने को यहाँ पे मिलती रहती है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोस्तों यस, एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ रशिया वर्सेस यूक्रेन से रिलेटेड एक जस्ट अपडेट है कि स्विट्जरलैंड ने, यस दोस्तों स्विट्जरलैंड ने 200 साल पुराना मतलब जो उनकी ओल्ड पॉलिसी यहाँ पे हुआ करती थी, राइट, जो न्यूट्रलिटी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो सारी चीज़ें मतलब यहाँ पे उन्होंने तोड़ दिया। रशिया के साथ जो उनकी जितने भी हम लोग को चीज़ें देखने को मिल रही थी वो सारी चीज़ें उन्होंने ब्रेक कर दी। 207 साल पुरानी ओल्ड पॉलिसी थी न्यूट्रलिटी की। सो हम लोग कह सकते थे मतलब जो सैंक्शंस यहाँ पे इंपोज करने, इससे रिलेटेड ये सारी चीज़ें उन्होंने ब्रेक किए। तो आप देख सकते हैं रशिया को कितना ज़्यादा नुकसान यहाँ पे झेलना पड़ रहा है और यूक्रेन भी बहुत ही ज़बरदस्त फाइट यहाँ पे फिलहाल दे रहा है। इसके चलते रशिया ने जो सोचा था कि फटाफट वो कैप्चर करेंगे तो वैसे तो देखने को नहीं फिलहाल तो मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोस्तों यस, LIC का IPO। दोस्तों LIC का IPO से रिलेटेड खबर सामने आ रही है, ऑफिशियल तो नहीं है बट ये बताया जा रहा है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने ये बात बोली है, निर्मला सीतारमन जी ने, कि वो एक बार ज़रूर LIC का IPO क्या मार्च से पहले लाएंगे या नहीं उसके ऊपर विचार करेंगे, because फिलहाल जो सिचुएशन बाजार में क्रिएट हुई है रशिया वर्सेस यूक्रेन के चलते जो प्रेशर है, इसके चलते LIC का IPO कहीं फ्लॉप ना हो जाए, ये भी एक डर फिलहाल तो बाजार में चल रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट कौन करते हैं, retail investor, and retail investor तो मार्केट ऐसा सिचुएशन में वो टिकते भी नहीं है, वो भाग ही जाएंगे। सो यहाँ पे वो मतलब उन्होंने कहा कि वो रीथिंक करेंगे, एक बार विचार करेंगे कि यहाँ पे वो क्या करने की कोशिश यहाँ पे करेंगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेंस वाला माहौल देखने को मिल रहा है, अनसर्टिनिटी बहुत ज़्यादा है। क्या पता कि LIC का IPO जिस दिन वो ओपन हो जाए बाजार से रिलेटेड, एंड वहाँ पे अगर हम लोग कह सकते हैं कि उसी टाइम पे अगर कुछ इश्यूज होते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या पता कि लोग पैसा लगाएंगे नहीं लगाएंगे, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मार्क वाली चीज़ें। तो इससे रिलेटेड भी वो लेटेस्ट अनाउंसमेंट भी यहाँ पे कर सकते हैं कि यहाँ पे कोई बदलाव करेंगे या नहीं करेंगे। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों, मैंने कल या फिर परसों ही शायद से, कल शायद से वीडियो यहाँ पे बनाया था किससे रिलेटेड, कि यहाँ पे जो वाइट पेट्रोल रहता है या फिर आप चाहो तो उसको जेट फ्यूल भी बोल सकते हैं, जो ईंधन लगता है एयरप्लेन में, आप देख सकते हैं उसकी प्राइस हाईएस्ट लेवल पे यहाँ पे जा चुकी है, समवेयर अराउंड 3.25% से ज़्यादा की हाइक है दोस्तों, मतलब इतना ज़्यादा हाइक है। देख सकते हैं फिफ्थ हाइक इन 2022, इतना ज़्यादा मतलब प्राइस यहाँ पे महंगा होते चला जा रहा है। आप अंदाज़ा लगा रहे हो इसका अल्टीमेटली यहाँ पे कॉस्ट कौन बेयर करेगा, ऑब्वियसली कस्टमर करेंगे। सो 1000 की टिकट कितनी हो जाएगी, जितना यहाँ पे ईंधन बढ़ता जा रहा है उसको मल्टीप्लाई करो उसी प्रोपोर्शनेट में, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो। 1000 मतलब एक एग्जाम्पल दिया मैंने आपको। तो यही प्रॉब्लम है दोस्तों कि एयरलाइन वाली कंपनियाँ पहले ही परेशान थी, अभी क्रूड ऑयल के चलते परेशान तो हो चुके हैं, एंड प्लस उसमें सरकार की भी अगर हम लोग बात करें, उन्होंने भी उनको फुल कैपेसिटी के साथ अभी भी प्री कोविड स्तर की जो मतलब जो लेवल है वो अभी तक ये रीच नहीं कर पाए हैं, अभी भी इनके ऊपर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो हम लोग कह सकते हैं कि एयरलाइन वाली कंपनियाँ बहुत ही ज़्यादा परेशान भी यहाँ पे इसके चलते हो चुकी है। नेक्स्ट जस्ट अपडेट के लिए आप सभी लोगों को पता ही होगा, मुझे नहीं लगता कि इनके बारे में मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत है। अश्नीर ग्रोवर की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो भारत पे आप सब लोगों को पता है इनके जो को फाउंडर थे, तो उन्होंने यहाँ पे रिज़ाइन कर लिया है। सो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि बहुत सारी इससे रिलेटेड तूतू में भी देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि मेरे चलते कंपनी आप चला ही नहीं सकते एंड ऑल that. सो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे फिलहाल तो भारत पे से रिलेटेड बहुत ज़्यादा हम लोगों को इनके चलते जो कॉन्ट्रोवर्सीज भी देखने को मिल रही थी, फाइनली अभी हम लोग को ये एग्जिट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो येस अगेन एक रशिया वर्सेस इसी से रिलेटेड ये अपडेट आपको पता होना चाहिए। कौन सा अपडेट है? वीज़ा मास्टर कार्ड उन्होंने ब्लॉक कर दिया है रशियन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ये सैंक्शंस लगने के बाद। मतलब आप देख रहे हो कि कितने डेली बेसिस के ऊपर रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगते ही जा रहे, लगते ही जा रहे, लगते ही जा रहे हैं। स्विफ्ट का भी जो सैंक्शन लगा है इसके चलते आप लोगों ने देखा है कि रूबेल कैसे क्रैश हो गया करके रशियन करेंसी। सो पता नहीं, और जितना रशिया एग्रेसिव होता चला जाएगा बहुत ही ज़्यादा सैंक्शंस उनके ऊपर हम लोग को लगते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो ये भी अपडेट आप लोगों को थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें आज के दिन, ये देख सकते हैं ट्यूसडे के दिन जीएसटी कलेक्शन का डेटा यहाँ पे सामने आ चुका है and fifth time GST collection has cross 1.30 lakh crore mark. So हम लोग कह सकते हैं पॉजिटिव खबर तो फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे परसेंटेज की बात करें तो आप देख सकते हैं in Feb posting an increase of 18% year on year basis jump हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो जीएसटी कलेक्शन, उसी के साथ साथ इनकम टैक्स की अगर हम लोग डायरेक्ट टैक्स की अगर बात करें उसका कलेक्शन की बात करें तो बहुत ही ये इंडिकेशन दे रहा है कि कंपनीज के जो बिजनेसेस है वो अच्छा खासा फिलहाल तो चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों अमूल, आप सभी लोगों को पता ही होगा, अमूल दूध की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने यहाँ पे प्राइस बढ़ाया। एंड जैसे अमूल दूध ने यहाँ पे प्राइस बढ़ाया तो जितने भी हम यहाँ पे कह सकते थे जो मिल्क से रिलेटेड कंपनीज है उन्होंने भी प्राइस बढ़ाना स्टार्ट किया। जैसे कि पराग मिल्क की अगर हम लोग बात करें तो आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, आज के दिन भी यहाँ पे न्यूज़ आ ही चुकी है कि अमूल के बाद अब पराग का दूध महंगा। सो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, मतलब बताने का मकसद क्या है, जो कि एक पर्टिकुलर सेक्टर का बहुत बड़ा लीडर रहता है वो अगर कोई भी एक्टिविटी करता है तो समझ लेना सभी लोग करेंगे। इसका बेस्ट एग्जाम्पल कौन सा है? Telecom companies. एक टेलीकॉम कंपनी टैरिफ वहाँ पे मतलब प्राइस बढ़ा लेती है, राइट, तो दूसरी कंपनी भी वहाँ पे प्राइस बढ़ाना स्टार्ट कर देती है। तो ये सारी चीज़ें भी हम लोग को अंदाज़ा देती है कि बाज़ार में यहाँ पे क्या चीज़ें चलती है। चलो जाते जाते एक बार अमेरिकन बाज़ार देख लेते हैं, 600 पॉइंट की गिरावट है, मतलब लगातार गिरावट चलती रह रही है। ये चीज़ें कभी भी चेंज हो सकती है, बट हम लोग कह सकते हैं फिलहाल का जो माहौल है वो हम लोग को ख़राब ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आशा करेंगे, होप रखेंगे कि जल्द से जल्द ये मैटर मतलब ये सॉल्व हो जाए। अभी लगता नहीं कि दोनों कंट्रीज पीछे हटने वाली। यूक्रेन ने तो पहले ही बोल दिया है कि ये अपने ट्रूप्स पीछे ले ले रशिया, एंड रशिया पीछे ट्रूप्स तो ले नहीं सकता। अभी ट्रूप्स को पीछे लेना, सोल्जर्स को पीछे लेना मतलब कितना इकोनॉमिकली लॉस, एंड अगर यहाँ पे देखा गया तो ऑलरेडी इकोनॉमिकली वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं। तो रशिया मुझे लगता है कि जो उनको बात मनवानी थी वो मनवा के ही रहेंगे। मतलब जो यूक्रेन को वो कह रहे थे कि सरेंडर करो उनके प्रेसिडेंट को, एंड वो तो सरेंडर फिलहाल तो नहीं कर रहे। तो ये जितना आगे बढ़ेगा सिचुएशन बहुत ही ख़राब यहाँ पे हो सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो CDSL, या CDSL एक बहुत ही अच्छी कंपनी, मैंने ऑलरेडी बताया, एक मोनोपोली कंपनी है मार्केट में फिलहाल के हिसाब से। तो आप देख सकते हैं CDSL है Become first depository to open a 6 crore active demat account. तो बहुत ही अच्छी खासी न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड जितना हम लोग आगे बढ़ेंगे उतना ही CDSL भी अच्छा खासा ग्रो जरूर करेगा। Then Russia versus Ukraine में मिस्टर उदय कोटक बहुत ही मुझे one of my favourite personality. अगर मैं आनंद महिंद्रा सर की बात करें, रतन टाटा जी की बात करें, उदय कोटक जी की बात करूँ, मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकते हो दोस्तों कि कैसे बिजनेस को क्लीनली आप लोग आगे बढ़ा सकते हो। गोदरेज भी उसमें ही आता है। सो उन्होंने बताया कि रशिया वर्सेस यूक्रेन वॉर हमें यही सिखाता है कि आत्मनिर्भर बनना चाहिए। सो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके चलते आत्मनिर्भर वाले कौन कौन सी कंपनी है उसको भी आप लोग ज़रूर यहाँ पे ट्रेस कर सकते हो। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। बहुत सारी चीज़ें एक ही वीडियो में यहाँ पे कवर हो चुकी है। उसी के साथ साथ डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है दोस्तों, आप चाहो तो डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। बहुत सारे शेयर सस्ते दाम में यहाँ पे मिलने वाले हैं, राइट। हाँ, थोड़ा सा उसमें डर रहता है कि यहाँ पे ऐसे माहौल में क्या निवेश करना चाहिए, but as a long term investor ऐसी सिचुएशन आप लोगों को बहुत बड़े अपॉर्चुनिटीज़ देती है। सो अगर आप लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करें तो आपका नाम और कौन सा अकाउंट ओपन किया है ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो 25 वीडियो की लिस्ट है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।